नमस्कार, मैं शंभू कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. मैं इस समय कनाट प्लेस, ये दिल्ली का दिल है, जहां YES Bank के एक ब्रांच के सामने आया हूं मैं। अंदर जाना मना है, अंदर लाइन लगी है लोगों की, छोटा ब्रांच है, उसके बाद भी दो बड़ी बड़ी लाइनें हैं। लोग अपना चेकबुक लेके और कैश निकालने के लिए पचास हज़ार जब से लिमिट कर दिया गया है, कहा जा रहा है कि YES Bank जो है वो अब फाइनेंशियली लिंच हो चुका है, उसमें पैसे आप पचास हज़ार से ज़्यादा नहीं निकाल सकते हैं। उसके बाद लगातार देश की सबसे बड़ी खबर है और मैं YES Bank के सामने हूँ। मेरे कैमरामैन यहाँ से दिखाएंगे, बंद कर दिया गया है, यहाँ से आपको पता नहीं चलेगा, शायद पता चले पीछे से कि लोगों की लाइन लगी हुई है और लोगों में आ, मतलब बहुत उत्सुकता है, लोगों को लग रहा है कि ऐसा कैसे हो सकता है। ये दूसरी बार है इस देश में, तीन बार लोग लाइन में लगे हैं। पहले नोटबंदी हुई थी तो लोग बैंकों के लाइन में थे, दूसरी बार तब जब पीएमसी बैंक डूबा था उसके बाद लोग लाइन में थे, और अब YES Bank, समझिए वो राणा जो हैं, जो राणा कपूर जिन्होंने कहा था कि नोटबंदी मास्टर स्ट्रोक है, उनका बैंक अब डूब गया है। You are also consumer here? अच्छा, यू आर आल्सो रिपोर्टर. तो आ, लोग बातचीत कर रहे हैं यहाँ और पत्रकारों की भी लाइन है। आ, तो ये बैंक डूब गया है, ये देखिए, ये बैंक YES Bank डूब गया है। अंदर बहुत भीड़ है, तस्वीरें आपको नहीं लेने दी जा रही है, लेकिन ये साफ है कि लोगों में लाइनें काफ़ी है। साढ़े तीन बज चुके हैं। अमूमन जो लेन देन का बैंक साढ़े चार बजे तक खुलते हैं, लेन देन का जो काम है वो ढाई बजे से पहले दो बजे तक हो जाता है, लेकिन साढ़े तीन बजने वाले हैं, लेकिन फिर भी जिनको ज़रूरत होगी वो पैसे निकालने के लिए लाइन में खड़े हैं। पायल रोहतगी जो बहुत बड़ी समर्थक हैं इस सरकार की, उन्होंने आज एक ट्वीट किया है कि कम से कम मेरे पापा का पूरा पैसा लगा हुआ है, वो तो बताया। आप कुछ बात करना चाहेंगे सर?
क्या क्या
क्या आप हैं क्या इसमें है आपका अकाउंट है?
हाँ जी, हाँ जी, अकाउंट है।
तो ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं चल लग रही?
नहीं नहीं, दिक्कत क्या लग रही है? बैंक ठीक है, एसबीआई आ गया सपोर्ट करने के लिए, बैंक आ गया, आरबीआई आ गया है, फाइनेंस मिनिस्ट्री आप, आपकी आ गया आ गई है सपोर्ट करने के लिए।
हम्म, हम्म। तो फिर क्यों लिमिट पचास हजार कर दिया गया?
अरे ये एक कानून है, कोई भी नया बैंक आएगा वो इसको पहले इसी तरीके से अनाउंस करेगा कि आप पचास ये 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 समझना, सुनिए, ये दो दिन के लिए डूबा नहीं है।
हाँ, हाँ। तो सर मैं आपसे समझना चाहता हूँ, अच्छा जो ये बैंक डूबा है, बैंक डूबा, हाँ
किसने बोला आपको बैंक डूबा है?
हाँ, क्या हुआ है?
बैंक ये कुछ नहीं हुआ, ये आरबीआई जो है ये इसने इसको कंट्रोल में ले लिया है।
हाँ हाँ हाँ।
जो लोग इसको मैनेज कर रहे थे उनसे लेके आरबीआई ने,
तो ये पचास हजार का फिक्सेशन क्यों होता है?
इसलिए यकदम अगर नहीं करते ये फिक्सेशन तो लोग जो है लाखों रुपया, करोड़ों रुपया।
हाँ।
अब ये दो,
तो बाकी बैंक में क्यों नहीं फिक्सेशन कर रहे हैं?
अरे कहाँ बैंक और किस कौन से बैंक में ये टेक ओवर किया है? आपको मालूम है बैंकिंग क्या है?
क्या है बताइए ना।
टेक टेक ओवर किसी बैंक ने किया आरबीआई को? आरबीआई ने टेक ओवर किया है, इसी बैंक को किया ना आरबीआई ने टेक ओवर।
हाँ
और उसमें एक कानून है कि इनको दो चार दिन चाहे पंद्रह दिन इसके लिए इनको लिमिट फिक्स करनी पड़ती है कि पैनिक होके लोग सारा पैसा नहीं निकाल, जिनके डिपॉजिट्स पड़े हुए हैं।
हाँ हाँ हाँ। तो क्यों ऐसा, मतलब क्यों होता है?
इस कानून है, यही कानून है।
अच्छा, क्या कानून है? तो और बैंक और स्टेट बैंक में, एक्सिस में स्टेट बैंक में, एक्सिस बैंक में कानून क्यों नहीं लागू होता है?
और कौन सा बैंक हुआ? उनका बैंक क्या इस सिचुएशन में है क्या?
तो ये क्यों सिचुएशन में, वही तो समझना चाह रहा हूँ, आप तो बैंक के जानकार लग रहे हैं।
आप अगर अगर आप अगर आपको आप उल्टे सीधे सवाल पूछेंगे तो इसका जवाब कुछ नहीं।
क्या नाम है सर आपका?
नहीं, मेरा नाम क्या है, मेरा नाम क्या लेंगे आप पता करके? मैं आपसे ये पूछना उल्टे सीधे सवाल पूछोगे जिसकी आपको नॉलेज नहीं है, आप उसके बारे में पूछना चाहते नॉलेज तो बता रहा हूँ ना आपको, पर आप, आप फिर उल्टे सवाल मत आपको बोल उन क्या उनका टेक ओवर हुआ बैंक?
तो चलिए मैं आप, हाँ हाँ, आपको तो है ना नॉलेज, तो मैं कह रहा हूं कि इसी पर लिमिट क्यों हुआ है? एक्सिस बैंक, एसबीआई और एचडीएफसी में क्यों नहीं हुआ है? अच्छा, तो टेक ओवर क्यों हो रहा है एक्सिस का या YES Bank का?
क्या उन्होंने, क्योंकि मिसमैनेज था।
अच्छा, मिसमैनेज था ना।
हाँ, वो मानते हैं मिसमैनेज की वजह से ये सिचुएशन आती है।
चलिए मैं बताता हूँ आपको, छोटे छोटे शब्दों में बताता हूँ। इसलिए मैं कह रहा हूँ अभी जो सरकार चल रही है, जो उसका एजेंडा है, उसमें इकोनॉमिकल एजेंडा कहीं नहीं है। bankrupt हो जाए, लोगों के पैकेट से खर्चा चले जाए, लेकिन उनका एजेंडा जो हिंदू मुस्लिम है, उनका एजेंडा जो आरक्षण खत्म करना है, वो सब करती रहे सरकार। बैंक से जो एक एक टाइप का एक लॉजिकल जो भक्त पैदा हो गए हैं, जो किसी भी कीमत पर सरकार का को क्रिटिसाइज नहीं करना चाहते हैं, वो उनके bank, हो सकता है उनका अकाउंट ना भी हो तो वो सरकार को डिफेंड कर रहे हैं। क्योंकि जो सरकार के समर्थक लोग हैं वो बहुत वोकल हैं, वो बहुत बात करते हैं, वो बहुत लॉजिकली आपसे बात करते हैं। सच्चाई ये है कि YES BANK करप्ट हो गया है, BANKRUPTCY बढ़ गई है, इसका एनपीए इतना ज़्यादा हो गया है कि इसको कहा जा रहा है कि एलआईसी और एसबीआई इसको बचाएगी। अब सोचिए पैसे पेड़ पे तो उगते नहीं हैं, अगर एलआईसी या एसबीआई भी टेक ओवर करती है तो वो तो पैसे लगाएगी, अब पैसे लगाएगी तो वहाँ भी नुकसान होगा। तो दूसरा बैंक बड़ा बैंक है जो इस तरह के करप्सी में जा रहा है। पहले पीएमसी, तस्वीरें नहीं लेने दी जा रही है, हंगामा मचेगा अभी दो तीन दिन और रुकिए। जैसे जैसे अगर इन्होंने लिमिट नहीं क्रिएट की, लिमिट नहीं बढ़ाई तो बचेगा। लेकिन एक बात तो साफ है कि जो समर्थक हैं इस सरकार के, वो उन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है और इसीलिए इस सरकार को भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसे दो चार बैंक और डूबेंगे, सत्रह बैंकों का मर्ज हुआ है, उसको डूबना ही कहते हैं। फिलहाल सरकार के पास जो उसके समर्थक है वो बने हुए हैं, बैंक भले ही डूब रहे हों। कैमरामैन विनोद के साथ Shambhu Kumar Singh, national Dastak, CP Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।